नमस्कार, janbhawanatimes में आपका स्वागत है। मैं हूं गार्गी। एक बार फिर से हम अपने खास कार्यक्रम में आए हैं आपसे बात करने के लिए और हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है आध्यात्मिक गुरु मनोज कुमार द्विवेदी जी। गुरु जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। गुरु जी, आज आपसे ये जानना चाहेंगे कि हम अमृत महोत्सव मना रहे हैं, पचहत्तरवां वर्षगांठ मना रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं गरीबी वहीं की वहीं है, ऐसा क्यों?
देखिए, हम आज़ादी की 75 साल वर्षगांठ मना रहे हैं और देश में गरीबी है, लेकिन देश का स्तर ऊपर बढ़ा है। मुझे याद है कि जब मैं छोटा होता था, मध्य प्रदेश से हूँ मैं, और वहाँ पे गांव में कंडीशन ये होती थी कि लगभग सारे घर ही मिट्टियों मिट्टी के बने होते थे। बहुत ही कम बच्चे होते थे, छोटे बच्चे जिनके पास पहनने के लिए कपड़े होते थे, जो बड़े लोग भी होते थे एक या दो जोड़ी कपड़े होते थे। आज वही गांव है जिसमें लगभग हर घर पक्का बना हुआ है, हर घर में टू व्हीलर है, लाइट है। उस समय लाइट नहीं होती थी। प्रगति हुई है, लेकिन फिर भी अमीरी और गरीबी के बीच का अंतर काफ़ी अधिक है। अगर हम बात करें तो आज़ादी के 75 साल में हम उतनी प्रगति नहीं कर पाए जितनी हमने सोची थी, या हम यूँ कहें कि देश के रूप में हम मजबूत हुए हैं, लेकिन जो लास्ट स्ट्रेटा में व्यक्ति है, जो बिल्कुल अंतिम श्रेणी में व्यक्ति है, उसके लिए बहुत कुछ किया जाना अभी भी बाकी है। प्रगति के पैरामीटर क्या होने चाहिए, किसे हम प्रगति कहेंगे? आज पूरी दुनिया चीन का उदाहरण दे रही है। लोग कहते हैं चीन ने बहुत प्रगति की, लेकिन चीन और भारत की तुलना किस हद तक जायज़ है? क्योंकि भारत लोकतंत्र है। किसी व्यक्ति को आप अच्छा खाना, अच्छे कपड़े दे दो, लेकिन उसकी स्वतंत्रता छीन लो, क्या उसे प्रगति कहा जाएगा? या हो सकता है उसके पास उतना खाना अच्छा ना हो, उतना कपड़ा अच्छा ना हो, लेकिन उसके पास स्वतंत्रता हो। किस जीवन को आप अच्छा जीवन कहोगे, किसे आप प्रगति कहोगे? आप एक पक्षी को बंद कर लो पिंजड़े में, अच्छे से अच्छा खाना दो, लेकिन अगर आपने एक बार पिंजरा खोल दिया, वो उड़ गया तो वो वापस नहीं आता। यही मानव के साथ है। मानव स्वतंत्रता चाहता है और स्वतंत्रता किसी भी कीमत पर चाहता है। और यह देश इस मामलों में मायने में सबसे उत्तम है कि यहाँ पे व्यक्ति को स्वतंत्रता है और स्वतंत्रता के साथ व्यक्ति ने विकास किया है, लोकतंत्र के साथ इस देश ने विकास किया है, इस देश के व्यक्ति ने विकास किया है। हम बहुत अच्छी पोजीशन में इस बात को लेकर हैं, इस मानसिक स्थिति को लेकर हैं कि आज भारत का व्यक्ति यह सोच पा रहा है कि हम दुनिया में आगे बढ़ेंगे, हमें आगे बढ़ना है, हम नंबर वन हो सकते हैं। आज से 20 साल 25 साल पहले व्यक्ति यह नहीं सोच पाता था। आज आपको अगर 10 साल या 20 साल पहले आप सोचो तो भारत और पाकिस्तान का ही कंपटीशन बना रहता था। आज भारत के लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि पाकिस्तान हमसे दूर दूर तक कहीं भी हमारे अगल बगल में नहीं ठहरता। आज भारत अगर कहीं दुनिया में अपने आप को देखता है तो कम से कम यूरोप के बराबर देखता है एज कंट्री। लेकिन व्यक्तियों को, गरीबों गरीबों की संख्या अभी है, उसके लिए आवश्यकता है जनता के सोच में बदलाव की। संघर्ष सहना है, व्यक्ति को आगे बढ़ना है तो थोड़ा संघर्ष करना पड़ेगा। सरकारें सहायता दे रही हैं, एनजीओज भी हैं, थोड़ा लोगों को संघर्ष लोग और करेंगे, ऊपर और विजन आएंगे, तब देश आगे बढ़ेगा। हम इस समय जिस पोजीशन में खड़े हैं वर्ल्ड में, दुनिया में हम जिस पोजीशन पे खड़े हैं, आने वाला समय भारत का है, हम विश्वासपूर्वक कह सकते हैं, क्योंकि दुनिया में स्वतंत्रता का बहुत बड़ा मूल्य है। और जिन देशों में तानाशाही व्यवस्था होती है, थोड़े समय में तो वो बड़ी प्रगति कर जाते हैं, लेकिन बाद में उनकी पोजीशन ऐसी होती है कि वहाँ से व्यापारी वर्ग भाग भाग जाता है, वहाँ की व्यवस्थाएं चरमरा जाती हैं। और जो लोकतांत्रिक देश हैं वो धीरे धीरे प्रगति करते हैं, लेकिन उनकी प्रगति लंबी होती है, ज़्यादा दूर तक जाने वाली होती है। हाँ, जो सरकार में और जो जनता के बीच हमें एक काम करना है, वह एक काम ये करना है कि हमें तन मन से ईमानदार होना है। जनता को भी ईमानदार होना है और नेताओं को भी ईमानदार होना है। जब हम ईमानदारी से अपना काम करेंगे, भारत के अंदर से अगर भ्रष्टाचार को हटा दिया जाए, भारत के अंदर जो सिस्टम्स काम कर रहे हैं, उन सिस्टम्स में जो काम करने वाले व्यापारी के लिए, काम करने वाले मजदूर के लिए जो रुकाव हैं, उन रुकावटों को हटा दिया जाए तो आज ही भारत नंबर वन बन जाएगा। जो कानून विडंबना है इस देश की कि जो कानून गरीबों की सहायता के लिए, गरीबों को सबल बनाने के लिए लाए गए थे, वो कानून उस गरीब को ही सबसे बड़ी समस्या पैदा कर रहे हैं। अंततोगत्वा वह गरीब उन कानूनों के ही कारण गरीब होता चला जा रहा है। अगर आपने मिनिमम वेजेस का एक कानून ला दिया, लेकिन मिनिमम वेजेस है ही नहीं कहीं, वेजेस ही नहीं है, नौकरी ही नहीं है, तो व्यक्ति उस मिनिमम वेजेस कानून का क्या करे? क्योंकि जो कानून बने उसने व्यापारियों को नुकसान पहुंचाया। व्यापारी ये देश छोड़ के चीन चले गए, जो यहाँ के मजदूर को मिलना चाहिए था वो चीन के मजदूर को मिल रहा है। व्यवस्थाओं में सुधारने की ज़रूरत है और इस सुधार को सरकार ही कर सकती है। ये सुधार आम आदमी के बस का नहीं है, आम आदमी आवाज़ उठा सकता है, लेकिन विचार करने की पूरे देश को आवश्यकता है। आज हम पचहत्तरवीं सालगिरह पे हैं, जो हमने अच्छे काम किए हैं पचहत्तर सालों में, उन्हें हम आगे बढ़ाएं। जो हमारे अंदर कमियां रही हैं हम उन कमियों को देखें, उनकी सूची बनाएं और सभी मिलकर, सारे राजनीतिक दल मिलकर, सारे सामाजिक लोग मिलकर, सारे आध्यात्मिक लोग मिलकर, सारे देश की जनता मिलकर यह विचार करे कि किस तरह से हमें इस देश को आगे लेकर जाना है, कैसे हमें समतामूलक समाज बनाना है, जहाँ अमीर और गरीब के बीच बहुत अंतर न हो, जहाँ कोई व्यक्ति किसी कपड़े, किसी अच्छे आदमी को कपड़े पहनकर देख के एक छोटा बच्चा नहीं सोचे काश मुझे भी कपड़े मिल जाएं। कोई व्यक्ति किसी अच्छे खाते हुए व्यक्ति को ये देखकर ये ना सोचे कोई छोटा बच्चा काश मेरा, मैं भी पेट भर खाना खा पाऊँ। ये हमारे देश का आदर्श होना चाहिए कि हर व्यक्ति को कम से कम खाना, कपड़ा और रहना ये सम्मानपूर्वक मिल जाए। इसके लिए व्यक्ति को किसी दूसरे का मुंह न ताकना पड़े, न किसी को एनजीओ का मुंह ताकना पड़े, न सरकार का मुंह ताकना पड़े। व्यवस्था ऐसी हो कि हर व्यक्ति को ये चीज़ अपने आप मिल जाए। और ईश्वर ने इस देश को इतनी सहूलियतें दी हैं, इतनी प्राकृतिक शक्तियाँ दी हैं, संसाधन दिए हैं कि यह काम आसानी से किया जाता है। बस इस देश की जनता को आवश्यकता है कि अपने अंदर से भ्रष्टाचार रूपी मल को निकालने की, और जब समाज से भ्रष्टाचार रूपी मल अगर थोड़ी ही मात्रा में निकाल दिया जाए, हम ईमानदारी को प्रोत्साहित करने लगें, उसकी प्रशंसा करने लगें, जीवन में आगे बढ़ने लगें, तो निसंदेह जो जिस विकास की हम संकल्पना कर रहे हैं उस विकास को हम पालेंगे।
जी बिल्कुल, उस विकास को हम पालेंगे। साथ में ये भी अ, मैं पूछना चाहूँगी, जैसे आपने बोला कि सोच, तो ये सकारात्मक और नकारात्मक सोच इसमें कितना प्रभाव डालती है?
बिल्कुल, अगर हमें आगे बढ़ना है जीवन में, समाज में, देश को आगे बढ़ाना है, तो सोच सकारात्मक होनी चाहिए। अगर मैं यह सोचने लगूं कि मेरा पड़ोसी कहीं मुझसे प्रगति ना कर पाए, तो पड़ोसी भी यह सोचने लगे मैं प्रगति ना कर पाऊँ, तो केकड़ा होता है, जैसा कि एक केकड़ा ऊपर बढ़ता है, दूसरा उसको खींच के आगे बढ़ने की कोशिश करता है, और फल ये होता है कोई केकड़ा आगे नहीं बढ़ पाता। उसी तरह से जब समाज के मूल्य ऐसे हो जाते हैं कि व्यक्ति दूसरे को नुकसान पहुंचाना चाहने लगता है। कई धार्मिक मूल्य ऐसे हैं जो धर्म के आधार पर लोगों के साथ भेदभाव करते हैं और ये काफिर है, ये फलाना है, ये आगे नहीं जाना चाहिए। या जाति के आधार पर लोग बढ़ जाते हैं कि ये इस जाति का है, ये आगे जाए, ये नहीं जाए, इसको ये काम करेगा, ये काम नहीं कर सकता। तो ऐसी सोच हमें अपने जीवन के निचले तल पर ले जाती है। अगर हमें आगे बढ़ना है तो इन वृत्तियों से छुटकारा पाना पड़ेगा। जो हमारे ऋषियों ने स्वप्न देखा था वसुधैव कुटुंबकम का, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्, जो यह स्वप्न था कि समाज का हर व्यक्ति आगे आए, अपनी नकारात्मक विचारधारा को पीछे छोड़ दे और सकारात्मकता को लेकर आगे आए। हम समाज में रहते हैं, सौ व्यक्ति होते हैं, हर व्यक्ति में कुछ अच्छाई भी है, कुछ बुराई भी है। अगर हर व्यक्ति केवल दूसरे की बुराई देखने लगे तो एक नकारात्मक समाज बन जाएगा, लड़ाई झगड़े, मारपीट, दंगे फसाद चालू हो जाएंगे। अगर वही व्यक्ति, सारे व्यक्ति एक दूसरे की अच्छाइयाँ देखने लगें तो वही समाज स्वर्ग बन जाएगा। लोग भी वही हैं, संसाधन भी वही हैं, बस सोच का फ़र्क है। अगर आपने अपनी सोच सकारात्मक कर ली तो यही समाज आपको स्वर्ग दिखने लगेगा, यही देश आपको स्वर्ग दिखने लगेगा, स्वर्ग बन जाएगा। कहते हैं ना, जो जैसा सोचता है वैसा करता है, और जैसा करता है वैसा बन जाता है। तो सोच यह निर्धारित करती है कि हम कैसे बनेंगे। तो सोच जो है वो कार्य की पूर्वगामी है।
सबसे पहले विचार है। जैसे विचार आपके पास आएंगे वैसे ही आप कर्म प्रवृत्त हो गए हो, जैसे कर्म करोगे वैसे आपको फल मिलेंगे। तो आप अगर अच्छे विचार, सकारात्मक विचार रखोगे तो निस्संदेह आप उन्नति करते जाओगे।
जी बिल्कुल, अच्छी सोच से हम आगे ही बढ़ते हैं और हमारी सोच अच्छी होगी तो हम देश को भी हमारे साथ आगे बढ़ाएंगे। प्रगति का पैरामीटर अगर हम बोलें तो वो कैसे हम नाप सकते हैं?
प्रगति का पैरामीटर यही है कि देश ऊपर हो, लेकिन व्यक्ति भी, हर व्यक्ति को अगर आप ठीक सा खाना दे दे रहे हो, आप उसको पहनने के लिए कपड़े दे रहे हो, रहने के लिए उसके पास घर है, हर व्यक्ति को अगर शिक्षा और स्वास्थ्य मिल जाए, आवास मिल जाए, तो हम कह सकते हैं कि हाँ, देश ने प्रगति की। अगर देश के विकास का मतलब कुछ व्यक्तियों का विकास नहीं है, देश के विकास का मतलब देश की केवल सैन्य विकास नहीं है, देश के विकास का मतलब देश की मुद्रा का विकास नहीं है, देश का विकास का मतलब है देश के अंदर हर गरीब व्यक्ति इस स्थिति में रहो कि वह एक सम्मानपूर्वक जीवन व्यतीत कर सके। विकास का पैरामीटर यही माना जाएगा।
जी बिल्कुल, विकास का पैरामीटर यही है कि लोग किस तरह से सोचते हैं, अपनी नकारात्मकता को ख़त्म करें और सकारात्मक सोच को आगे बढ़ाएं। साथ ही आपने बोला कि इस सब चीज़ों के लिए सरकार तो काम करती ही है, लेकिन कहीं ना कहीं लोग भी इसके लिए ज़िम्मेदार हैं। लोग जितने आसपास के अपने साथ इन सब चीज़ों को रखेंगे, सही सोच को, उतनी ही सरकार भी उनके साथ उन्नति कर पाएगी।
बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल, तो सरकार से हम गुहार करते हैं कि सरकार आम लोगों के लिए काम करे, लेकिन कहीं ना कहीं लोग भी हैं जो अपने आप को, कई लोग जो हैं चाहते हैं कि हम पीछे रहें, सरकार के साथ आगे बढ़ के आगे ना बढ़े हम, हमारे बच्चे ना बढ़े, तो ऐसे सोच के लोगों को क्या कहेंगे आप?
नहीं, देखिए, व्यक्ति तो हर व्यक्ति चाहता है मैं आगे बढ़ जाऊं, कोई व्यक्ति नहीं चाहता है कि मेरे बच्चे पीछे रहें या मैं पीछे रहूं। लेकिन क्या होता है कि व्यक्ति के अंदर लालच होता है, उस लालच में कभी-कभी वो ऐसा काम कर जाता है या कभी क्रोध में ऐसे काम कर जाता है। क्रोध में व्यक्ति कोई देखते हैं रेल जला दी या लालच में कोई लाइट उखाड़ के ले गए। तो हमने अभी वह मानसिक स्थिति नहीं पाई है जब हम सार्वजनिक संपत्ति को अपनी व्यक्तिगत संपत्ति की तरह व्यवहार करें। हम यह सोचें कि यह जो रेल है ये हम, हमने ही, हमारे ही टैक्स के पैसे से और हमारे ही लिए चल रही है। जो सार्वजनिक लाइट लगी हुई है या सार्वजनिक कोई भी चीज़ लगी हुई है वो हम सबके पैसे से लगी हुई है। अगर हम उसको नुकसान पहुंचाएंगे, हालांकि बहुत कुछ परिवर्तन आया है पिछले कुछ सालों में और कुछ सरकारों ने तो इस पर काफ़ी कड़ाई से एक्शन लिया है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन हम, यह देश हमारा है, यह समाज हमारा है और इसको हमें मिलकर बनाना है। यह भाव जनता को लाना पड़ेगा। सरकार कर रही है, सरकार नियमित रूप से प्रयत्न कर रही है, जैसे हमने भी चर्चा की, लेकिन हाँ, जनता को भी हाथ से हाथ मिलाकर, कंधे से कंधा मिलाकर जब जनता कार्य करेगी तो उसके परिणाम दस गुने ज़्यादा होंगे।
जी बिल्कुल, जनता भी कहीं ना कहीं, जैसे आपने बोला कि आगजनी करते हैं, किसी दंगे में चले जाते हैं, तो ये बहुत फ़र्क पड़ता है कि ये दिखाता है कि आज की जो जनरेशन है वो नकारात्मक सोच की तरफ ज़्यादा बढ़ रही है। जैसे हमने पहले भी बोला है कि पढ़ाई लिखाई बहुत ज़रूरी होता है, तो यहीं पे दिख रहा है कि जो पढ़ाई लिखाई है वो किस मायने में ज़रूरी है कि आपके जो सोच है उसको सही प्रभाव दे सके, एक सही दिशा और विजन दे सके। तो इसी में जानना चाहेंगे कि प्रगति में दिशा जो है, हमारे जो विजन है वो कितनी क्लियर होनी चाहिए?
देखिए, विजन का क्लियर होना प्र, प्रगति करने के लिए बड़ा आवश्यक है, क्योंकि आपका जीवन चला जा रहा है, कहीं ना कहीं तो जाएगा ही। अगर सही दिशा में जाएगा तभी हम प्रगति करना कहेंगे, अगर वो गलत दिशा में जा रहा है तो वो प्रगति नहीं हुई, वो तो अवनति हो गई। और व्यक्ति अगर इस संसार में आया है और जब भी सोचने लायक है, तो अगर धर्म ने उसे यह सिखा दिया कि वो इस संसार में क्यों आया है, इस जीवन का क्या उद्देश्य है, जिस समय तक इस संसार में रहेगा वो अपने लिए क्या करेगा, समाज के लिए क्या करेगा, धर्म के लिए क्या करेगा, राष्ट्र के लिए क्या करेगा, तो धर्म सार्थक है। धर्म प्रगति का एक बहुत बड़ा अंग है, बहुत बड़ा इसकी उपादेयता है। और हम देख रहे हैं कि बहुत सारे जो धार्मिक व्यक्ति हैं वो केवल, या धर्माचार्य व्यक्ति भी हैं, वो क्या है कि कुछ प्रवचन सुना दिए, कुछ लोगों को लगता है अपने घर में पूजा पाठ कर ली और धर्म का काम खत्म हो गया। बिल्कुल नहीं। धर्म व्यक्ति के व्यक्तित्व का आंतरिक अंग होता है और व्यक्ति के कार्यों में धर्म का प्रभाव दिखाई देता है। कोई व्यक्ति किसी परिस्थिति में कैसा निर्णय लेगा यह उसके धर्म से बहुत ज़्यादा प्रभावित होता है, उसकी सोच को बनाने वाला धर्म होता है। तो धर्म का भी बड़ा महत्वपूर्ण इसमें रोल है कि देश के विकास में, कि देश किस तरह से विकास हो, समाज समाज का विकास किस तरह से हो। और व्यक्ति की सकारात्मक सोच बनाने के लिए धर्माचार्यों का सब सभी लोगों का बड़ा महत्वपूर्ण योगदान है। तो जितनी ही हमारी सकारात्मक सोच रहेगी राष्ट्र को लेकर, धर्म को लेकर, समाज को लेकर, देश उतना ही प्रगति कर पाएगा।
जी बिल्कुल गुरुजी, आपने बहुत सही बोला, सोच बहुत मायने रखता है। आज स्टूडियो में आए, हमसे इतने सारी बातें की, हमें बताया कि सकारात्मक सोच किस हद तक हमें अच्छी राह पे ले जा सकता है, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। ऐसे ही अच्छे विचारों के लिए आप देखते रहिए janbhawanatimes. नमस्कार।